हेल्थ से रिलेटेड वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन का बटन ऑन करें। मैं हूं आपकी फूड एक्सपर्ट और आप देख रहे हैं lush and snazzy foodians। आज हम बात करेंगे turnip की, कि turnip किस तरह से iron deficiency को कम करने में हेल्प आउट करता है। बेसिकली जो turnip है ये एक वेजिटेबल है जो कि lightish pink and white colour की फॉर्म में पाई जाती है। आप इसको डिफरेंट फॉर्म्स में ले सकते हैं, करी की फॉर्म में भी ले सकते हैं, उसके अलावा रॉ सैलेड के तौर पर भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन जो इसके ज़्यादा बेनिफिट्स हमें हासिल होते हैं वो रॉ फॉर्म में हासिल होते हैं। अब हम बात करते हैं कि turnip किस तरह से हमें हमारी iron deficiency को सॉल्व करने में हेल्प आउट करता है। बेसिकली turnip जिनको जिसको हम आम ज़बान में shaljam भी कहते हैं, इसके अंदर आयरन बहुत कसीर मिकदार में पाया जाता है, जो एक अडाल्ट की Deficiency को ऑलमोस्ट 30 टू 50% Deficiency को कवर अप करने में हेल्प आउट करता है। इसकी सिलेक्शन इसलिए आज का टॉपिक की गई है क्योंकि ये चीप इन प्राइस है as compare to other food. हमारे जितने भी दूसरे वेजिटेबल्स या फ्रूट्स हैं जैसे कि एप्पल, हमें उनसे भी जो है वो आयरन गेन होता है, लेकिन उसकी मेन रीज़न ये है कि बहुत से लोग वो अफोर्ड नहीं कर सकते, जबकि turnip या फिर shaljam की जो अफोर्डेबिलिटी है वो बहुत इजी है और ये हर सीज़न में पाया भी जाता है, जो कि आराम से मिल जाता है। एक तो इसमें आयरन बहुत ज़्यादा कसीर मिकदार में पाया जाता है। कसीर मिकदार में आयरन होने के साथ साथ इसमें विटामिन सी बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में है। अब जो विटामिन सी है उसका क्या रोल है, वो आयरन को बॉडी में एब्जॉर्ब करने के लिए हेल्प आउट करता है। जितना ज़्यादा आयरन किसी भी फूड से हमारी बॉडी में एब्जॉर्ब होगा उतना ज़्यादा हमें बेनिफिट्स होंगे और उसके लिए विटामिन सी का होना बहुत ज़रूरी है। इसीलिए जो है विटामिन सी का कम्बिनेशन के साथ जब आयरन मिलती है और हमें इससे मिलती है तो वो हमें बहुत ज़्यादा फ़ायदा देती है। इसके साथ साथ इसमें vitamin A, विटामिन K और दूसरे कई किस्म के Nutrients पाए जाते हैं। अब जो है वो क्या करते हैं, हमें दूसरे हेल्थ जो बेनिफिट्स हैं वो प्रोवाइड करते हैं। सबसे पहले इसमें एक कंपाउंड पाया जाता है जिसको Glucosinolate कहते हैं। ये कंपाउंड क्या करता है, जो कैंसर होता है उसको कम करने में, उसको ना होने में, उसकी ग्रोथ को रोकने में हेल्प आउट करता है। इसीलिए जो turnip है ये बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होता है हमारी आयरन की Deficiency के साथ साथ हमारा किसी भी किस्म का कैंसर है उसको कवर अप करने में।
उसको रिजॉल्व करने में। तो इसके साथ साथ जो है इसमें फ़ाइबर जो है बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में पाया जाता है। अब जहाँ जो है वो फ़ाइबर क्वांटिटी जितनी ज़्यादा क्वांटिटी में पाया जाता है वो हमारी दूसरी जितनी भी डिजीज़ हैं उनको कवर अप करता है। सबसे पहले जैसा कि आपको मैंने पिछली अपनी कई कई वीडियोस में बताया है कि फ़ाइबर आपका वेट लॉस में हेल्प करता है, आपको कॉन्स्टिपेशन नहीं होने देता, आपका ब्लड ग्लूकोज लेवल कंट्रोल करता है, जिससे आपको टाइप टू डायबिटीज़ के जो चांसेस हैं वो कम हो जाते हैं। ये डायबिटिक पेशेंट्स के लिए बहुत अच्छा है। उसके अलावा जो है इसके साथ साथ ये हाई ब्लड प्रेशर को भी कवर अप करता है और कोलेस्ट्रॉल को भी, ठीक है। अब यहाँ बात आती है कि हम किस तरह का जो है turnip को या shaljam को सिलेक्ट करें खाने के लिए या सैलेड के तौर पर यूज़ करने के लिए। अच्छा, यहाँ एक बात ये आती है, आप जब भी turnip को या shaljam को ख़रीदने जाएं सबसे पहले आप ये देखें कि जितना एक मैच्योर जो फॉर्म में होता है, एक मिडल या मीडियम फॉर्म का जो turnip होता है उसकी सिलेक्शन आप करें और ये देखें कि जितना छोटे साइज़ का हो और जितना वेट में हैवी हो आप उसकी सिलेक्शन करें, क्योंकि एक तो वो स्वीट इन टेस्ट होगा और हायर कंटेंट में उसमें वाटर भी होता है, जो कि आपको पता है कि हर फूड आइटम्स जो है हमारे फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स उनमें पाया जाता है। और जब भी हम उसको कंज्यूम करेंगे वो स्वीट इन टेस्ट होगा और डिलीशियस लगेगा और आपका दिल करेगा कि आप ऑटोमेटिक ही उसको खाएं और इस तरह से आप कंज्यूम कर सकेंगे रॉ फॉर्म में। आपको किस तरह के turnip की जो है वो सिलेक्शन नहीं करनी चाहिए वो मैं आपको बताती हूँ। जैसे जैसे आपका turnip मैच्योर होता है जाता, उसका शेड बिल्कुल चेंज होता है जाता और वो एक टाइम ऐसा होता है कि ब्राउनिश में कन्वर्ट होता है जाता। जितना ज़्यादा मैच्योर, जैसे हम इन आम इंसानों पे एजिंग आती है उसी तरह से इन फ्रूट्स एंड वेजिटेबल में भी एक एजिंग होती है। एक टाइम के साथ साथ ये भी अपनी जो है वो शक्ल और इस तरह की जो चीज़ें स्ट्रक्चर वगैरह चेंज करना स्टार्ट कर देते हैं। आपने कभी भी रॉ फॉर्म में कंज्यूम करने के लिए एक ऐसे turnip की सिलेक्शन नहीं करनी जो चेंज इन कलर हो, जिस पे स्पॉट्स वगैरह कोई ब्राउन कलर के मौजूद हो, जिसकी जो स्किन है वो रफ सी हो और क्रैकी सी हो। अगर आप इसकी सिलेक्शन करेंगे, एक तो ये बिटर इन टेस्ट होगा, क्योंकि टाइम के साथ साथ जैसे जैसे ये यंग होता है जाता वैसे वैसे एक तो ये सख्त होता है जाता और दूसरा ये कि इसका टेस्ट उस तरह का नहीं रहता जैसे स्वीट पहले ये अपनी यंग एज में था। तो उसके साथ साथ जो है आप अगर आपने ये सिलेक्ट करना भी है तो आप इसको कुकिंग के लिए यूज़ कर सकते हैं।
उसके अलावा आप जो है turnip को पिकल फॉर्म में भी ले सकते हैं। आप इसको लेना स्टार्ट करेंगे तो आप खुद देखेंगे। यहाँ मैं आपको एक बता एक बात बताती चलूँ, अगर हम दो या तीन एप्पल कंज्यूम करते हैं, जितना आयरन हमें वहाँ से गेन होता है, उसके मुकाबले में अगर हम एक मीडियम साइज़ का turnip कंज्यूम करते हैं तो हमें उसकी इक्वालिटी पे जो है वो हमारा आयरन की Deficiency कवर अप होती है। तो इस तरह से ये अहम किरदार अदा करता है। उसके साथ साथ ये हमें और भी कई किस्म के हेल्थ बेनिफिट देता है। उसमें जो है अच्छा turnip में जो है कुछ डाइटरी Nutrients पाए जाते हैं। अभी डाइटरी Nutrients क्या करते हैं, जो हमारी कार्डियोवास्कुलर सिस्टम की हम बात कर रहे थे कि इसमें कुछ डाइटरी नाइट्रेट पाए जाते हैं। अब वो क्या करते हैं, जो हमारी कार्डियोवास्कुलर सिस्टम होता है उसकी हेल्थ को प्रोटेक्ट करते हैं, ठीक है, और रिड्यूस कर देते हैं जो हमारे कॉर्नरी हार्ट डिजीज़ होती हैं उनको, हम स्ट्रोक को। समटाइम आपने सुना होगा कि फलां बंदे को स्ट्रोक हो गया है और इस तरह से इन चीज़ों को। और उसके अलावा हाइपरटेंशन को, आपकी हाइपरटेंशन जो आजकल बहुत आम है, इसको ये रिकवर अप कर देता है। उसके अलावा ये हमारी हेल्थी स्किन और हेयर के लिए बहुत ज़्यादा मुफीद है turnip. क्यों? क्योंकि इसमें मैंने आपको पहले ही बात की कि इसमें vitamin A, D, E, K जो है वो बहुत ज़्यादा कसीर क्वांटिटी में है। अब होता क्या है, जो vitamin A है ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है ग्रोथ के लिए, हमारी जो बॉडी टिश्यूज़ हैं उसकी, उसमें स्किन के लिए और हेयर्स के लिए। उसके अलावा जो है इसमें विटामिन सी जो है वो इतनी क्वांटिटी में पाया जाता है जो कि बिल्डिंग करता है, मेंटेन करता है, बिल्ड करता है और मेंटेन करता है हमारी कोलेजन को। आपको पता है कि जब कोलेजन हमारी बॉडी में अगर ना हो या कम हो, हमारे फेस से ज़ाहिर होता है कि हमारी जो फेस है वो बिल्कुल ढीली ढीली पड़ना स्टार्ट हो जाती है, पोर्स वगैरह जो है वो ओपन स्टार्ट हो जाते हैं। तो इस तरह से जो है ये कवर अप करता है। और साथ साथ जैसे कि मैंने आपको बताया कि ये आयरन की Deficiency को कम करता है, तो इसका मतलब है कि ये एनिम एनीमिया जो है हमारी डिजीज़ है जो iron deficiency की वजह से होती है, उसके लिए बहुत ज़्यादा अहम है। तो जनाब आज का था ये हमारा टॉपिक, उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आया होगा। इस तरह की वीडियोस को देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much. फिर मिलते हैं एक नेक्स्ट टॉपिक में नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you so much. अल्लाह हाफिज़।